विपक्ष कम सकम अपना अपराध ही सब को समझा दें कि अपराध नहीं करे इसका चिंता विपक्ष करे तो हमारा 70% अपराध रुख जाएगा 30% तब हमको मेहनत करना परेगा क्योंकि जहां भी अपराद हो रहा है जहां बलतकार हो रहा है सब विवक्ष के लोग कही ने कहीं से उनसे समंदित होते हैं पनोर्मा ग्रुप जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों का आशियाना नमस्कार आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट लाई बार मैं हूँ आपके साथ प्रभाकर पांडे आपको बता दें कि भारती जनता पार्टी के नेता को सीटी चौक पर पटना सीटी में हत्या कर दी गई है इसको लेकर पत्रकारों ने मंगल पांडे से जब सवाल किया कि क्या पुलिस प्रशासन इस मामले में फेलियर है उन्होंने कहा कि मुझे सुबह ही पता चला कि मेरे ही कारेकरता की हत्या हो गई है और ये चैन स्निचर का काम है जो भी अपराधी है उसको बक्सा नहीं जाएगा हम लोग को पुर्ण विश्वास है प्रशासन पर कि अपराधी पकड़े जाएंगे और उस पर कठोर कारवाई की जाएगी इसे के साथ भारतीय जंता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष द्रीप जैस्वाल का बयान सामने आया है क्या कुछ कहत निजर आ रहे हैं पहले आप इनका वियान सुने ख़द घटना है हम मरमाहत है एसेसपी से बात हुई है पुलीस के बरिये पुलीस अधिक्षक से एक अपराधी चिन्नित हो गिया है अपराधी पक्रा जाएगा सरकार की सोच है कि अपराध नहीं हो और अगर कोई अपराध की घटना घटती है तो अपराधी को सजा मिले ये सरकार का असपष्ट सोच है विपक्स कम सकम अपराधी सब को समझा दे कि अपराध नहीं करे इसका चिन्ता विपक्स करे तो हमारा 70% अपराद रुख जाएगा 30% तब हमको मेहनत करना परेगा क्योंकि जहां भी अपराद हो रहा है जहां बलतकार हो रहा है सब विवक्ष के लोग कही ने कहीं से उनसे समंदित होते हैं तो उतना मदद कर दें कि अपने अपराद ही को कम से कम थोड़ा सा यह समझाने का प्रियास करें कि कून यात्रा पर की निकल रहा है विरुजगारी है अपना यात्रा पर निकल रहा है कोई काम नहीं है तो कुछ तो करेंगा दो भाई आप लोग कही चिंता करते हैं अगर नेता यात्रा पर निकल रहा है तो गुमगाम के आएगा थो रसा सरीर फ्रेस होगा, माइंड फ्रेस होगा, तब नेतागिरी फिर करेंगे मुझे पुरा उमीद है कि आप राधी तुरंत पकड़े जाएंगे और कठोर्तम सजा उनको मिलेगी या हम सब भारती जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के लिए बहुत ही तकलीफ कच्छन देखें आप राधी ने अपराध किया और निश्चित रूप से भारती जनता पार् इस घटना को लेके दुखी है और पुलिस प्रसासन निश्चित रूप से अपराधी को पकड़के और हम सब लोग उसको कठोरतम सजा जो समवजधान में होगी वो उसको मिलेगी पुलिस तंत्र का फेलियोर मानते हैं मंगजी देखे मैं कह रहा हूं कि पुलिस तंत्र उस अपराधी को जरूर पकड़ेगी जिसने भी इस अपराध को अंजाम दिया है और अपराधी कानून से बचेगा नहीं है मैं कह रहा हूं अपराधी कानून से बचेगा नहीं भारती जन्ता पार्टी के प्रदेश अद्यक्ष दिलिप जाय स्वाल ने कहा कि जो भी अपराधी अपराध कर रहे हैं वो इस सरकार में पकड़े भी जा रहे हैं अपराध तो होता ही है लेकिन अपराधी पकड़े जा रहे हैं सवाल इस पर है यदि नहीं पकड़े जाते तब कोई विपक्च से सवाल उठाता और मैं विपक्च को ये कहना चाहता हूँ कि यदि अपने ही अपराधियों को समझा दिया जाए तो 70% अपराध कम हो जाएंगे और मुझे मातर 30% अपराधियों पर सिर्फ काम करना पड़ेगा मेरा काम आसान भी हो जाएगा तो मैं यही कहना चाहरा हूँ विपक्च के लोगों से कि अपने अपराधियों को समझा लें 70% अपराध कम हो जाएगा इस तरह का बयान देते नजर आ रहे हैं दिलीब जाय स्वाल तो वहीं सारे मामले को लेकर जो 10 सिप्तमबर से राज़त के कारे करता पूरे बिहार में भ्रमन करने वाले हैं यात्रा पर निकलने वाले हैं इसको लेकर उन्होंने कहा कि कैसी यात्रा ये यात्रा निकालने दीजिए निता का काम है और ये यात्रा निकालके वह अपना मूड फ्रेश कर लेंगे बाकी जनता सारे बात जो है बिहार का जो उनके कारिकाल था जानती है इसलिए कोई दिक्कत नहीं निकलने दीजिए उनके पास बेरोजगारी है बेरोजगारी में कोई काम तो मिलना चाहिए तो यात्रा पर निकलेंगे उनका काम ही है निताओं का यात्रा पर निकलना बैठके करना तो इस तरह का ब्यान देते चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद